Hello everyone, welcome to Real Time Power of Biometric.
आज की इस वीडियो में हम देखेंगे Realtime Biometrics के long range face detection pro 1400 को हम क्लाउड Software में कनेक्ट कैसे कर सकते हैं। तो क्लाउड Software में कनेक्ट करने के लिए हमें सबसे पहले मेनू प्रेस करके कॉम में जाना है। कॉम में जाते ही हमें सबसे पहले हमें मोड चेक करना है। जब भी हम इस डिवाइस को क्लाउड Software में कनेक्ट करते हैं, चाहे वो ऑनलाइन रियलसॉफ्ट डॉट कॉम हो या आपका कोई क्लाउड सर्वर हो, उसमें जब भी हम कनेक्ट करेंगे तो हमें नेट मोड इंटरनेट करना होगा। लोकल का जो ऑप्शन है वो सिर्फ डेस्कटॉप Software के लिए है। क्लाउड Software में जब भी हम कनेक्ट करेंगे हमारा नेट मोड इंटरनेट होना चाहिए। उसके साथ ही वाईफाई या ईथरनेट जो भी हम यूज़ करने वाले हैं उसके थ्रू हम डिवाइस को इंटरनेट दे सकते हैं। एक बार डिवाइस को इंटरनेट मिल जाएगा, चाहे ईथरनेट या वाईफाई के थ्रू जैसे भी हमें देना होगा। डिवाइस को एक बार इंटरनेट मिल जाएगा, उसके बाद हमें सर्वर सेट में जाना है। सर्वर सेट के अंदर से सर्वर आईपी हमें इंसर्ट करना है। सर्वर आईपी जो हमारा होगा, जो भी आपका क्लाउड सर्वर का आईपी आपको मिलेगा वही सेम आईपी एड्रेस आपको यहाँ डालना है। जैसे अभी हम देखें तो ऑनलाइन रियलसॉफ्ट डॉट कॉम का जो आईपी है वो है one zero three one two one two three six one two one. ये हमारा रियल टाइम के क्लाउड सर्वर का आईपी है। ऐसे ही आपको एक सर्वर पोर्ट मिल जाएगा। अगर आप डेस्कटॉप Software यूज़ करें तो आपको अलग पोर्ट मिल जाएगा, जब आप क्लाउड Software यूज़ करेंगे तो आपको एक सेपरेट पोर्ट मिल जाएगा। जैसे इसके लिए क्लाउड सर्वर पे पोर्ट 88 होगा। और स्टैटिक आईपी और ये सर्वर पोर्ट डालने के बाद ये जो रिस्पांस का टाइमिंग है इसको आप अपने हिसाब से 10-15 सेकंड्स कर सकते हैं या 30 सेकंड भी ऐसे ही रख सकते हैं। मेजरली हमें जो ध्यान देना है इस डिवाइस की कनेक्टिविटी में वो हमारा मोड इंटरनेट, सर्वर का आईपी पोर्ट, वाईफाई या ईथरनेट के थ्रू डिवाइस को इंटरनेट। इसके साथ हमें एक चीज़ और ध्यान देना है, वो है डिवाइस के इन्फो के अंदर से डिवाइस का सीरियल नंबर। Software जब भी हम डिवाइस को ऐड करेंगे हमारा सीरियल नंबर कंपलसरी सही होना चाहिए, वही सीरियल नंबर जो हमारी डिवाइस के अंदर है। अगर आपका सीरियल नंबर गलत होगा तो डिवाइस Software में कनेक्ट नहीं होगी। तो एंड ऑफ the day हमें क्या ध्यान देना है, एक हमें सीरियल नंबर ध्यान देना है, दूसरा कॉम के अंदर से हमें मोड को इंटरनेट रखना है, सर्वर आईपी सर्वर पोर्ट हमें चेक करना है और उसके बाद ईथरनेट या वाईफाई से डिवाइस को इंटरनेट देना है। क्लाउड Software में कनेक्टिविटी में बस यही चीज़ें ध्यान रखनी है। सबसे ज़्यादा जो ध्यान रखना है वो है हमारा मोड जो कि इंटरनेट होगा।